आज की वीडियो का विषय है विद्युत संबंधी सामान्य जानकारी और इसका उद्देश्य है सहायक लोको पायलट को विद्युत संबंधी सामान्य जानकारी देकर विद्युत इंजनों की कार्यविधि एवं सर्किट को समझने में सुगमता प्रदान करना। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। चलिए देखिए, यहाँ पे विद्युत संबंधी सामान्य जानकारी में कुछ पॉइंट्स मैंने लिए हुए हैं। इन्हीं पॉइंट्स के बारे में इस वीडियो के अंदर हम लोग स्टेप स्टेप बाय देखते चले जाएंगे। मैं इस वीडियो में आपको मैं पूरा पढ़कर नहीं बताऊंगा, मैं आपको स्लाइड दिखाता चलूंगा और वहां से आप समझ जाएंगे इस वीडियो में क्या है। और इस चीज़ को आप पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें और वहां से आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड करके प्रॉपरली पढ़ सकते हैं। अदरवाइज वीडियो को मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश करूँगा इस वीडियो में मैंने क्या है, क्या रिप्रेजेंट किया है। चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, जैसे विद्युत इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में कौन सी चीज़ें होती हैं, तो इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है, प्रतीक चिन्ह, विद्युत, voltage, current, resistance, Ohms law, विद्युत circuits, open circuits, close circuit, short circuit, और Resistance का जोड़ मतलब Resistance को कनेक्शन जो होता है, जो सीरीज और पैरेलल कनेक्शंस होते हैं। दोस्तों आपको बता देना चाहता हूं कि जो बेसिक्स इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स होती है वो सभी ने टेंथ में कुछ पार्ट्स पढ़ते हैं, उसमें आ जाता है, कुछ इंटर में आता है, डिप्लोमा में एंड बीटेक में, सभी ने कुछ ना कुछ पढ़ा होगा। बट अब मेमोराइज करना है, ट्रेनिंग जो एलपी एंड लोको पायलट्स की होती हैं तो उन इक्विपमेंट के बारे में वहाँ पे आपको मालूम होना चाहिए इस क्या वर्क करता है, इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, इसका फंक्शन क्या होता है, ये सारी चीज़ें मालूम होनी चाहिए। तो इस पूरी वीडियो में मैंने उस सारी दोनों इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स को कवर करने की कोशिश की है। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी, यदि आपको वीडियो अच्छी लगे, क्या लगे आपको कंटेंट अच्छा है, तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट करके बताएं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए सारे मैंने पॉइंट्स लिए हुए हैं। पहले पॉइंट्स मैंने यहाँ पे इंडिकेट कर दिए हैं। सेल है, Battery है, फ्यूज़ के बारे में आप पढ़ेंगे, डीसी मोटर, डीसी जनरेटर, ये देखिए कैपेसिटर वगैरह है, इंडक्टर है, ठीक है। अर्थ क्या होता है, अर्थ और स्विच है, circuit breaker, terminal, transformer, transistor वगैरह, ये सारे बहुत सारे यहाँ पे टॉपिक को कवर किया। चलिए देखिए इतने टॉपिक थे, अब नेक्स्ट उसके चलते हैं। आप सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन के यहाँ पे क्या होता है इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे इसे मैं दिखाता रहूँगा। ये देखिए सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन सारा है। यहाँ पे अर्थिंग किसे कहते हैं, अर्थिंग का symbol कैसा होता है देख लीजिए। यहाँ पे दिखा देता हूँ दोस्तों मैं आप लोगों को। देखिए स्विच है, यहाँ पे ये स्विच बना हुआ है, ये स्विच है, यहाँ पे स्विच का रिप्रेजेंटेशन ऐसा होता है symbol. फ्यूज़ है दोस्तों, फ्यूज़ का इस तरीके से आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रिकल की सर्किट जो होगी उसमें इस तरीके से रिप्रेजेंट किया गया होगा। तो समझ लीजिए वहाँ पे फ्यूज़ लगा हुआ है। Resistance का देखिए रिप्रेजेंटेशन ये होता है, एंड जनरेटर है, Moter है, वोल्ट मीटर है, अमीटर है, इन सबके देख के आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। देखिए सारे यहाँ पे इस तरीके से दिया हुआ है, Transformer, ठीक है दोस्तों, बैटरीज, electrical या विद्युत यहाँ पे दिखाया गया क्या होता है। मैंने छोटे छोटे पॉइंट्स को यहाँ पे डिस्क्राइब किया है, एकदम बेसिक। आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पे पॉज करके पढ़ सकते हैं और पीडीएफ भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। मैं यहाँ से आपको, क्योंकि आखिर पढ़ के बताऊंगा तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, तो यहाँ पे आपको मैं स्लाइड करके दिखाता रहूँगा। ये देखिए सारे पॉइंट्स दिए हुए हैं। Resistance हो गया, Ohms low आपने सभी ने पढ़ा होगा, विद्युत परिपथ। ये देखिए जो सर्किट होती हैं, open circuit, close circuit and short circuit होती हैं। ये देखिए तीनों सर्किट्स के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं, उसका सर्किट डायग्राम देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये देखिए शॉर्ट सर्किट आ गया। यहाँ पे मैं स्लाइड कर करके दिखाता रहूँगा आपको, और जिससे आपको यहाँ पे पता चल जाएगा इस वीडियो में क्या है और क्या सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं। पॉज करके पढ़ सकते हैं और पीडीएफ भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। शॉर्ट सर्किट के इफेक्ट क्या होते हैं शॉर्ट सर्किट होने पर, ये देखिए इसका यहाँ पे देखिए Resistance का जोड़ सीरीज समांतर एंड सीरीज समांतर, इस क्रम में Resistance को जोड़ा जाता है सर्किट्स में। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सीरीज यहाँ पे दिखाया गया है सीरीज क्रम में कैसे उसका फॉर्मूला होता है, कैसे जोड़ा जाता है। ये सर्किट डायग्राम बना के दिखा दिया गया है, विशेषताएं उसकी। ये देखिए, ये मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी स्क्रॉल कर दे रहा हूँ और वहाँ से इसकी पीडीएफ आप टेलीग्राम ग्रुप से जान करके इसको पढ़ सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए सेल के बारे में बताया गया है, प्राइमरी सेल, सेकेंडरी सेल आप सभी जानते हैं, और यहाँ पे डायग्राम बना के भी दिखा दिया गया है। बट दोस्तों ये इन टॉपिक्स हैं जो दिए गए हैं, इनके बारे में आपको जानना समझना बहुत ही ज़रूरी होता है। चलिए देख लीजिए, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ जल्दी से। देखिए बैटरीज, ये जो इंजन में लगती हैं, ये सारी चीज़ें दिखाया गया है कि आप बेसिक फैमिलियर रहें। फ्यूज तार, डीसी मोटर, ये सारी चीज़ें हैं। देखिए फ्लेमिंग के नियम पढ़े होंगे आपने, डीसी मोटर, जनरेटर, ये सारी चीज़ें हैं। मोटर जनरेटर में अंतर क्या होता है यह पढ़ सकते हैं यहाँ से। ये देखिए एसी मोटर डीसी मोटर में अंतर क्या होता है, एसी बिजली लाइट क्या होती है, डीसी, ये देखिए सारी चीज़ें पॉइंट्स मैंने एसी डीसी में अंतर, लाभ। ठीक है दोस्तों, कैपेसिटर या कंडेंसर दोनों एक ही चीज़ होती हैं। कॉइल, इंडक्शन, मैग्नेट, चुंबक, इसके बारे में पढ़ेंगे, उसके गुण, ये सब चीज़ें देख लीजिए दोस्तों। एक देख लीजिए, मैं यहाँ पे स्क्रॉल करके दिखा दें, Transformer है और यहाँ Transformer के यहाँ पे सर्किट डायग्राम्स और ब्लॉक डायग्राम वगैरह बनाए गए हुए हैं। ये सब पढ़ के देख सकते हैं, समझ सकते हैं। पार्ट ऑफ इसके कौन कौन से पार्ट होते हैं Transformer में। तो दोस्तों ये यहाँ पे देख लिया Transformer के प्रकार, टाइप कितने हैं। ठीक है दोस्तों, ऑटो Transformer, ये सारी चीज़ें सब दिखाया गया है। यहाँ पे यूनिट मेजरमेंट, जो यूनिट को मेजर किया जाता है, किस उसका symbol क्या होता है, किस यूनिट में इसका मेजर किया जाता है और मेजरिंग टूल्स कौन से होते हैं, ये सारे इसमें यहाँ पे दिखाया गया है टेबल में। आप टेबल को देख सकते हैं।
और यहाँ से इसमें समझ सकते हैं किस चीज़ को किस यूनिट में मापा जाता है। इलेक्ट्रिक कार, EMF के बारे में पढ़ेंगे, इलेक्ट्रिक पावर है, शक्ति है, ठीक है। Basic properties of electric material की प्रॉपर्टीज, मटेरियल जो जानते हैं दोस्तों, कंडक्टर, इंसुलेटर एंड सेमीकंडक्टर के बारे में आपने पढ़ा होगा, तो वो भी यहाँ पे सारी चीज़ें basic properties of electric material देखिए यहाँ पे मैंने दिखाया है। और कुछ क्वेश्चंस हैं लास्ट में, वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेंगे। देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। हर चीज़ डायोड के बारे में है, बाइसिंग है, Transistor है, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। और यहाँ पे मैं स्क्रॉल करके सब दिखाई दे रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि दोस्तों पढ़ूंगा तो बहुत लंबी वीडियो होगी और कुछ बोरिंग भी महसूस होगी आपको। आपको मैंने यहाँ पे सिर्फ इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे मैंने क्या क्या कुछ टॉपिक लिए हैं, आप उस समझ सकते हैं और इसको PDF download करके आप अपना इसका स्टडी कर सकते हैं। और यहाँ से देखिए चालू हो गया है सारांश, ये देखिए दोस्तों यहाँ से सारांश चालू हो गया। जो मैंने इस पूरी वीडियो में टॉपिक को कवर किए हैं उसको एक वन लाइनर बना दिए हैं, आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। आप पॉज कर करके यहाँ पे पढ़ सकते हैं किसको क्या बोलते हैं और सब चीज़ों को देखिए यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। और बाद में इसमें कुछ क्वेश्चंस होंगे, उसका आंसर देने होंगे आपको, ठीक है दोस्तों। यहाँ से स्टार्ट होता है क्वेश्चन, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे क्वेश्चन से मैं पढ़ देता हूँ। वोल्ट मीटर सदैव किस क्रम में लगाया जाता है? वोल्ट मीटर सदैव हमेशा किसी भी सर्किट में लगेगा, वो समांतर क्रम में लगेगा। अमीटर को किस सदैव किस क्रम में लगाया जाता है? श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। यहाँ पे देखिए सेल Resistance का प्रतीक चिन्ह बताएं, सेल का Resistance का प्रतीक चिन्ह बताएं। सेल ये है और Resistance ये बना हुआ, देखिए सेल और Resistance यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे ये सेल है और ये Resistance है, ठीक है दोस्तों। Battery का प्रतीक चिन्ह यहाँ पे देखिए, कई सेलों को मिलाकर आप Battery बना सकते हैं, आपने पढ़ा होगा दोस्तों। डायोड फ्यूज का Resistance दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे symbol दिया हुआ है। प्रश्नोत्तर, वोल्टेज का मात्रक वोल्ट, करंट का मात्रक एम्पियर, Resistance का मात्रक ओम। इलेक्ट्रिक लोको में किस प्रकार के ट्रैक्शन Moter प्रयुक्त किए जाते हैं दोस्तों? ये देखिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। डीसी सीरीज Moter यूज होता है इलेक्ट्रिक लोको में। तो इतने सारे क्वेश्चंस थे, इनको आप पॉज कर करके पढ़ सकते हैं और पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।